कौन होगा थ्री पॉइंट ओ में विलन? कब आ रही है ये फिल्म? हेलो दोस्तों, Bollygrad Studioz से मैं हूं सानिया सैफी। दोस्तों, टू पॉइंट ओ भारतीय काल्पनिक विज्ञान पर आधारित फिल्म थी जिसका निर्देशन Shankar ने किया था। इसके लेखक Shankar और जय मोहन थे और ये दो हज़ार दस में प्रदर्शित हुई तमिल फिल्म एंथरन यानी कि रोबोट का दूसरा पार्ट है, जिसमें rajinikanth, Amy Jackson और Akshay Kumar मुख्य किरदार में हैं। ए आर रहमान ने फिल्म में संगीत दिया है। इस फिल्म को चौदह भाषाओं में डब किया था। उनतीस नवंबर दो हज़ार अठारह को इसे पूरी दुनिया में प्रदर्शित किया गया। जनरली इस फिल्म को पॉजिटिव क्रिटिसिज्म ही मिला है। इसमें आलोचकों ने विशेष रूप से फिल्म के दृश्य प्रभाव, rajinikanth और Akshay Kumar के प्रदर्शन और साथ ही साथ सामाजिक संदेश देने की सराहना की है, लेकिन कहानी और उसकी गति को लेकर काफी आलोचना भी हुई है। हालांकि इस फिल्म ने अपने पहले दिन ही दुनिया भर में एक सौ सत्रह पॉइंट तीन चार करोड़ रुपए की कमाई की है। इस फिल्म के हिंदी डब ने एक सौ चालीस करोड़ रुपए की कमाई की और बाहुबली the conclusion के बाद दूसरी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली हिंदी डब फिल्म बन गई है। इसी के साथ पूरी दुनिया में इसने सबसे अधिक कमाई करने वाली छठी भारतीय फिल्म का रिकॉर्ड बनाया है। दोस्तों, इस फिल्म को बनाया गया था पाँच सौ तिरसठ करोड़ रुपए के बजट से और फिल्म ने कमाई की सात सौ करोड़ रुपए की। फिल्म के बेहतरीन विजुअल्स को लेकर दर्शकों ने इस फिल्म को काफी पसंद किया था और फिल्म की सक्सेस को देखते हुए फिल्म मेकर्स पूरी तरह से मूड में हैं इस फिल्म के सीक्वल को बनाने के लिए, यानी कि थ्री पॉइंट ओ पाइपलाइन में है। दोस्तों, हाल ही में फिल्म से जुड़ी एक ताजा और बड़ी खबर सामने आई है। खबर ये है कि थ्री पॉइंट ओ के विलन के लिए इस बार फिल्म मेकर्स और भी ज्यादा आगे जाना चाह रहे हैं और और बड़ा विलन इस फिल्म में दिखाना चाह रहे हैं। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि फिल्म की तीसरी इंस्टॉलमेंट में विलन के किरदार में कोई फीमेल नजर आने वाली है और फीमेल भी हॉलीवुड की जानी मानी एक्ट्रेस होंगी। जी हाँ, थ्री पॉइंट ओ के लिए ना सिर्फ विलन के किरदार में फीमेल होगी बल्कि वो होगी हॉलीवुड एक्ट्रेस। और हम बात कर रहे हैं हेलेना बोनहैम कार्टर की, जिन्होंने हैरी पॉटर में निभाया था बहुत ही विलनस किरदार जिससे आज तक बच्चे नफरत करते हैं। जी हाँ, सही समझे, बेलेट्रिक्स लेस्ट्रेंज की। हैरी पॉटर में विलन का किरदार निभाने के बाद वो एक और बार बच्चों की फिल्म एलिस इन वंडरलैंड में फिर से विलन के किरदार में नजर आई थी। और हम देखते हैं कि आज तक हेलेना ने ज्यादातर विलन के किरदार ही निभाए हैं और हर किरदार को इस तरह से दिखाती हैं कि दर्शक उनके दीवाने हो जाते हैं। और इसी चीज को देखते हुए अब टू पॉइंट ओ के फिल्म मेकर्स चाहते हैं कि थ्री पॉइंट ओ में हेलेना विलन का किरदार निभाए।
दोस्तों, अगर बात बन जाती है और हेलेना फाइनली इस फिल्म के लिए हाँ कर देती हैं तो ये फिल्म बनेगी हॉलीवुड के लेवल पर। उम्मीद करते हैं कि इस फिल्म के लिए हेलेना हाँ कर दें और बॉलीवुड को मिल जाए एक और ब्लॉकबस्टर फिल्म। इस फिल्म से जुड़ी सभी लेटेस्ट अपडेट्स जानने के लिए जुड़े रहिए Bollygrad Studioz से।